अब बाकी चीजों का तो मुझे नहीं पता, लेकिन ये बात मैं लिख के दे सकता हूं कि ये दो बंदे ना भाई अपनी जिंदगी में दोबारा ये वाली ट्रिक कभी नहीं यूज करेंगे यार। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बड़ा न्यू गलत सीन से भरे PUBG the mobile game play video में। और अगर आपको ऐसा लगा ना भाई कि इस गेम में गलत सीन नहीं होगे तो आप गलत हो, क्योंकि भैया हमारे साथ डेली कुछ ना कुछ गलत होता ही रहता है। तो यहाँ पे हमारे एक दो बंदे भैया टिप्स एंड ट्रिक्स यूज करने की कोशिश कर रहे थे, भैया कहते हैं धैड पैड, और उसके साथ जो होता है ना, उनके साथ जो होगा यार बहुत दुखद होगा। लेकिन अभी मैं मिलिट्री आ रखा हूं और शॉटगन है मेरे पे, और ये वाली शॉटगन बहुत पसंद है मुझे। मतलब भैया दो गोली दैड पैड बिल्कुल आधे सेकंड में दोनों गोली आप चला सकते हो, है ना, जो कि काफी सही है यार। वो खचक खचक वाले शॉटगन से जिसमें पांच गोली लगती है यार, बहुत बेकार है वो शॉटगन। और अभी एक बंदा यहां अंदर घुसा है और हमारे भाई चालाक बनके दरवाजा खोल के टीपीपी ले रहे थे, है ना। होता है ना यार, जैसे स्कूल में कभी-कभी क्या होता है, आप भग देते हो इस क्लास के बाहर, उसके बाद जब आप वापस आते हो भैया फट के चार हो रखी होती है, कहीं कोई आ तो नहीं गया क्लास में, तो आप छुप के देखते हो कि अरे भैया कोई आ तो ना गया। तो ये भाई भी वही कर रहे थे, है ना। तो बात ये थी कि यार मैं आ चुका था और मैंने दीवार दरवाजे पे खोल दिया था भैया स्कोप बिल्कुल, और भाई ने जैसे ही दरवाजा खोला हमने गोलियां चला दी और भाई की पेटी बंद कर दी वहीं पे। और इतने में ही मुझे फुट स्टेप आते हैं। तो पहले मुझे लगा था यार बोट होगा, है ना, इधर उधर मस्ती कर रहा होगा। यहां आके पता चलता है भैया बंदा है और वो तेजी से अंदर भग चुका है बंदा। और जितनी तेजी से ये अंदर भगता है ना भाई, उससे चार गुना तेजी से मैं फायर के बटन पे उंगलियां पटकता हूं। और उसके बाद अपना काम पूरा करने के लिए एस बारह के से पेटी बना दी जाती है। मतलब म्यूटेंट ऐसा या तो मुझे ही लग रहा है कि मैंने बहुत तेजी से चलाई या तो मैंने सही में तेजी से चलाई, खैर जो भी हो यार, मतलब पेटी बन चुकी है और क्या चाहिए जिंदगी में। और भाई पे डीपी भी थी तो बिल्कुल चुराएंगे यार, भाई की डीपी हत्या लिया है। और अभी उसी के साथ भैया फुट स्टेप आ रहे हैं दबा के, ठीक है। अब ये बंदा छत में है, झाड़ी में है, जंगल में है, नीचे है, हमें कद्दू भी नहीं पता, लेकिन हम नीचे चेक करने आते हैं। भाई ये कमरा खोल के देखता हूं मैं, बिल्कुल खाली, ठीक है। आपको भी खाली लग रहा होगा, लेकिन यार बंदा बैठा है यहीं कोने में, तो देखो कहां बैठे होते हैं हमारे भाई।
Just rotate.
तो हमारे भाई बिल्कुल इतना दुपक के बैठे थे ना कि मेरे ख्याल से ये बंदा खुद को नहीं देख पा रहा होगा इस कोने में, इतनी बुरी तरह छुपा था ये।
और जैसी मैंने उस बंदे की पेटी बनाई ना भाई, इसके सारे टीममेट आ गए। मतलब जब ये यहाँ पे अकेले कैंप करके बैठा था, भाई की फटी पड़ी थी, तब कोई नहीं आया। लेकिन जैसी मैंने पेटी बनाई, अरे भैया that pad इधर से गोली चल ली, उधर से गोली चल ली, खिड़की से बंदे आ रहे हैं। तो फिलहाल के लिए तो मैं जिंदा हूं यार, अब हेल्थ वेल्थ पोतूंगा है ना, उसके बाद पेलते हैं नहीं, क्योंकि यार अब वो हम पे रस कर चुके हैं घर के अंदर अपने ही। अब ये कौन सा सस्ता गत्ता फूक के ये बंदा खेल रहा था यार, मुझे नहीं पता। मतलब बंदा अंदर आता है, दरवाजे को बंद कर देता है, उसके बाद वापस मुड़ जाता है भाई, और खुद ही दरवाजा बंद करके अपने ही बंद किए हुए दरवाजे में ठुक जाता है यार। क्या चल रहा है यहाँ पे? और ये बंदा तो भाई अपने ही जोश में खेल रहा है, ठीक है। मतलब कहां से ये भाई अंदर आए, मुझे कद्दू भी फुट स्टेप नहीं आए भाई, अचानक से सामने आ गया और सामने आके भाई जबरदस्ती पीक करके पेल ले भाई। मतलब ठीक है यार, देखने में बढ़िया लगा और डैमेज भी काफी दिया, लेकिन आखिरकार यार कहां टॉमी गन थी भाई पे यार, और मेरे पे तो यार महंगी एकेएम पड़ी है। तो हाँ भाई को नॉक कर दिया, पेटी बना दी, अब इनका आखिरी टीममेट बाकी है। अब इसको मैंने आखिरी बंदा इसलिए बोला क्योंकि यार अब इसका जो भी टीममेट बाकी होगा ना भाई, वो मिल्टी रह रही तो कद्दू भी नहीं आ रखा है, क्योंकि यहाँ पे ना ही उसके फुट स्टेप आ रहे अगल बगल से, ना ही गोलियों की आवाज। तो अब वो रोझोक जा रखा है या झारकी में गत्ते फूक रहा है यार, मुझे नहीं पता, मुझे पता भी नहीं करना। मुझे बस इतना पता है कि अभी कोई टावर पे भी चढ़ रखा है, क्योंकि वहां से भी गोलियां पड़ रही थी, हमें नहीं पड़ रही थी, लेकिन यार इन लोगों को पड़ रही थी जहां तक मुझे पता है यार, दूर से कोई गोलियां जरूर चला रहा था। तो मैं अपनी ए के एम सिक्स एक्स निकालता हूं। अब एकेएम से मैं दो हेडशॉट पेल देता हूं है ना, जैसे तैसे करके भैया, बहुत ही महंगा रिकॉइल। और इधर पे आता हूं खुशी से कि यार अब रस करूंगा, किले मिलेंगी मुझे that pad.
Tower नहीं।
और उतने में ही एक बंदा बगल में सांप बन रखा होता है, ठीक है। मतलब भाई मैच शुरू हुए दस मिनट भी नहीं हुआ है जहां तक मुझे पता है, ठीक है, दस मिनट नहीं हुआ है, बंदा अभी से सांप बन चुका है, वो भी बाइसियन लेके। अरे भैया क्यों, तमीज से ही खेलो यार, कम से कम अच्छी गन तो लूट लो, उसके बाद सांप बन जाना यार। बाइसियन लेके सांप, अपनी इज्जत कर लो यार थोड़ी। तो देखो फिलहाल तो उसने मुझे नॉक कर दिया है ना, अब कौन सोचेगा यार कि यहाँ बगल में ही, घर के बगल में सांप लेटा पड़ा है, कौन सोचेगा। लेकिन मैं बच गया है ना, कवर पे आ गया और अब टाइम आ गया है इसे पेलने का। मतलब भाई ने लेट के तो पेल दिया है ना, छुप के बिल्कुल सांप बन के तो पेल दिया, लेकिन क्या ये बंदा तब हमें पेल पाएगा जब हमें पता है इसकी पोजीशन और हम इस पे रस कर रहे हैं बिल्कुल धैड़ पैड़।
और पेलना तो बहुत दूर की बात है, भाई ने एक गोली तक नहीं पेली। ठीक है, ना ही मेरे टीममेट को डैमेज हुआ है, ना ही मुझे भैया एक गोली नहीं मार पाया है बंदा यार। तो देख लो भाई लोग यार, यही होता है, अगर आप उतरते ही सांप बन जाते हो तो यार आपका गेम खराब होता है। ठीक है, क्योंकि देखो यार कम से कम एक गोली तो मार ही सकता था यार, डीपी तो इस पे भी थी, लेकिन नहीं यार भैया को सांप बनने से फुर्सत किधर है, है ना। क्योंकि अगर भाई सांप नहीं बने होते, अगर रस करके खेलते तो भाई का गेम थोड़ा बढ़िया होता, क्या पता क्लच कर जाते यार, कम से कम डैमेज तो देते। खैर छोड़ो यार, वहां से सांप से बच गए भैया, क्योंकि जब लेटा हुआ होता है ना सांप बहुत खतरनाक होता है, लेकिन जैसे आपको उसकी पोजीशन पता चलती है यार बिल्कुल हलवा हो जाता है सांपों को पेलना। खैर उसके बाद यहाँ पे फ्लेयर चली होती है, ठीक है, मैं बोलता हूँ चलो यार ए डब्ल्यू एम मिलेगी, बिल्कुल धैड़ पैड खेलूंगा। बाद में आके ये बी एम डी आर देखता हूँ यार, दिल टूट सा जाता है, और अब मैं उनका दिल तोड़ूंगा जिन्होंने ये फ्लेयर की बर्बादी की है। ठीक है, वो अलग बात है, मैं फ्लेयर अपने पे रखे रखता हूँ, वो भी बर्बादी है, लेकिन यार बी एम डी आर मंगा के वो भी बड़े सर्कल में यार कोई फायदा दिख नहीं रहा मुझे। बढ़िया pubg बहुत ही बढ़िया, मतलब यार चिड़िया तुम लोग टॉप क्वालिटी बनाते हो, लेकिन यहाँ पे फट्टों के पीछे से भैया फट्टों के आर पार बंदों का मुंह दिख रहा है और गोलियां लग रही है, डैमेज हो रहा है यार, पर वो सही नहीं होगा pubg यार। एक काम करो, अगली अपडेट में ना भैया हाथी चाहिए मुझे यहाँ पे, ये फिक्स मत करना, हाथी आना चाहिए भाई गेम में। और वो बंदा जिसका सर आर पार दिख रहा था ना भाई, वो क्या उसके नजरिए से क्या था भाई, वो तो अंदर नॉक हो रखा है ना, वो तो बोलेगा भाई इसने तो मुझे फट्टे के आर पार मार दिया यार, इसे रिपोर्ट करो, ये तो गालियां पड़ रही होंगी मुझे अभी, क्योंकि यार वो तो अंदर नॉक है भाई, उसे क्या पता यार उसकी मुंडी बाहर दिख रही है। अब पता भी होगा तो यार वो अलग ही सिरे, लेकिन यार फट्टे के आर पार क्यों, क्यों भाई? सोचो आपको कितना दुख लगेगा, आप नॉक होते हो, बोलते हो कोई नहीं यार रिवाइव मिल जाएगा, हलवा है, और उतने में ही धैड़ पैड गोलियां चलती है, सर पे लगती है और आप डेड, बिल्कुल पेटी वहीं पे बनी होगी। तो यार मुझे तो बहुत दुख होगा। खैर छोड़ो यार, अब क्या ही कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे सीन क्या हो रखा है, एक बंदा हमारे ऊपर आ रखा है और उसे भी बी एम डी आर चाहिए। मतलब सबको पता है ये बहुत बेकार गाड़ी है यार, आखिर सर्कल में चलो काम आ जाएगी किसी हद तक, लेकिन इतने धीरे चलती है यार, ये मेरे लिए तो बहुत बेकार है। लेकिन भाई उस बंदे को चाहिए, तो हमने बोला यार क्यों ना डेढ़ I Q game play किया जाए। अब हमारे भाई चलाएंगे इसको और मैं बिल्कुल बीच में उतर जाऊंगा कहीं पे भी और उस बंदे की पेटी बनाऊंगा यहीं पे।
लॉल इधर तो येड़ा नहीं। अबे यार।
भाई क्यों, क्यों ज़रूरत थी कोशिश करने की, क्यों ज़रूरत थी यार बीएमडीआर से छेड़ लेने की? मतलब ठीक है यार, इतना बढ़िया नहीं है, धीरे चलती है, लेकिन हाँ यार गोलियाँ बहुत पेलनी पड़ती है। और अगर एक अकेला बंदा पेल रहा है गोलियाँ तो यार बहुत ही ज़्यादा पेलनी पड़ती है है ना? और साथ ही साथ हम दो लोग थे तो हमारे भाई आगे चलाते रहे, वो भाई अपनी डीपी बीएमडीआर पे चलाते रहे और भाई मैं पीछे उतरा, मैंने बोला भाई ऐसे कैसे, ऐसे कैसे डैमेज दे रहे हो यार? तो मैंने भाई की पेटी बना दी, अकेला बंदा भाई, लेकिन बिल्कुल चोड़ में आया था बीएमडीआर लेने, सोचा था यार chicken चुकन कर देगा। खैर उसके बाद अब मैं ब्रिज की साइड जा ही रहा होता हूँ, है ना, क्योंकि यार जोन इतना अटपटा सा बनता है कि क्या ही बताए। तो मैं सोचता हूँ क्या पता एक्सियन देखने मिले, लेकिन एक्सियन का तो पता नहीं, लेकिन जो भी देखने मिलेगा ना भाई बहुत गलत देखने को मिलेगा, मजे करो बिल्कुल।
वाओ। ऊपर कुदा दी लॉल।
अब यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ कि यार किया क्या जाए, है ना। छत के ऊपर दो बंदे हैं तो मैंने सोचा क्यों ना दो I Q net कर देता हूँ ऊपर की तरफ। अब बाकी चीजों का तो मुझे नहीं पता, लेकिन ये बात मैं लिख के दे सकता हूं कि ये दो बंदे ना भाई अपनी जिंदगी में दोबारा ये वाली ट्रिक कभी नहीं यूज करेंगे यार, क्योंकि इनको जो पेला है ना भाई बहुत ही गलत पेला है। एक को भैया एम फोर से ही नॉक कर दिया और दूसरे को मैंने मोली फेंकी, सस्ती सी पड़ी हुई थी यार, मैंने उठाई फेंकी और दोनों खत्म। ठीक है, मैंने पहले ये बग्गी देखी, मैंने बोला यार सीन क्या चल रहा है। बाद में भाई एक और बग्गी आ रही है दूर से भगाते हुए और बंदे ने कतई छत में पेल दिया यार, बहुत ही गलत। मतलब सही है यार, बढ़िया है, वहां ऊपर से बढ़िया व्यू मिलता है, बिल्कुल खतरनाक, बिल्कुल पहाड़ों वाली फीलिंग आ जाती है। लेकिन यार किसी के सामने करोगे तो गलत सीन ही होगा।
पीछे से एक और गाड़ी आ गई। एक और गाड़ी आ गई।
अब इन सबसे लड़ते हुए टाइम तो मैं चौड़ में था, लेकिन यार जब एक और गाड़ी की आवाज आई ना भाई, फट के चार हो गई थी यार, क्योंकि अगर चार और बंदे आ गए ना तो यहाँ पे बच के निकलना बहुत दिक्कतदायक हो जाएगा, लेकिन एक अकेला बंदा होता है।
अबे एक गोली मारा।
और इधर पे मुझे पांच किल मिल गई, ठीक है, मतलब सही है यार, बढ़िया जगह है। अब सीन क्या था यहाँ पे, पहले यहाँ पे हमने एक बंदा नॉक कर दिया था हमारे भाई ने, है ना, गलती से हेडशॉट पेल के, हम लोग इधर पे आए, मैंने बोला यार घुस के पेलेंगे। उतने में ही क्या होता है, पीछे से गाड़ी आती है। मैं ना सौ प्रतिशत सौ प्रतिशत समझ गया था कि इस घर पे मैंने दो बंदे देखे थे, गाड़ी में दो ही बंदे होंगे और वो इस इस हिसाब से आ रहे थे ना, मैं समझ गया था सेम टीम के बिल्कुल। तो मैंने बोला ठीक है यार, मैं उस छज्जे के पीछे छुप गया ना, ये जो छोटी सी सस्ती दीवार है, मैं पीछे बैठ गया भाई। मैंने बोला आ जाओ यार, गाड़ी ठोक लो तुम, जब गाड़ी ठुकेगी तब मैं गोलियाँ ठोकूँगा। तो इन लोगों ने गाड़ी ठोकी, मैंने बोला यार ठीक है अब टाइम आ गया है उठ के पेलने का। तो ये कहते जहर गाड़ी लाए यहाँ पे, मैं आराम से उठा, बिल्कुल मजाक में हलवे की तरह इन्हें पेला और इनके बाकी जो टीममेट यहाँ दो अंदर घर पे बैठे थे उनको भी पेल दिया। मतलब वही सीन होगा यार, एक दो बंदे गाड़ी से आ गए ब्रिज कैंप देखने, फिर दो बंदे पीछे से आ रहे हैं। खैर वो सब छोड़ो यार, अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया ना यार, तो यार वो Tips & Tricks वाले गलत सीन और भैया ये स्क्वाड वाइप के लिए डेड पैड लाइक पेल दो बिल्कुल। मतलब अगर वो बंदे पहले से वहाँ चढ़े होते ना भाई, मैं सही बता रहा हूँ, वो हमारे साथ गलत सीन कर देते। लेकिन मैंने चढ़ते हुए देख लिया ना भाई, तो उनके साथ जो गलत सीन हुआ ना, मुझे, मुझे नहीं लगता वो दोबारा ट्राई करेंगे वो चीज। मैं होता तो कभी ना करता वो चीज दोबारा ट्राई ऐसा होने के बाद। खैर अब मैंने औरों के साथ गलत सीन किया, अब टाइम है मेरे साथ गलत सीन होने का।
यार लॉल।
इस बंदे की मेरे से क्या दुश्मनी है यार, मैं जानना चाहता हूं। मतलब भाई मैं क्या बेवकूफ हूं, वहां घंटों इसका पीछा कर रहे हैं ना, कितने दूर से इसे भगाते हुए आए, मैंने अपनी गोलियां बर्बाद की। ठीक है, गाड़ी का पेट्रोल यार ऐसी ऐसी तैसी हो रखी है पेट्रोल की, लेकिन भगाया, जान लगा के भगाया, पीछा किया, इतना सारा डैमेज दिया ना, क्या बताऊं। एक हेल्थ हो की बा, बाकी भाई की। लेकिन भाई समझ गए कि यार उन्होंने ऐसे भी ढिलना है वैसे भी ढिलना है, तो उसने बोला यार तुझे मैं कद्दू भी किल नहीं दूँगा, मैं अपने आप को ठिलवा लूँगा। तो बंदा गाड़ी से कूद गया है ना, एक गोली और लगती मेरे किल में एक और बढ़ जाता है ना, एक किल और बढ़ जाता, थोड़ा सा केडी, थोड़ा सा केडी बढ़ जाता है, लेकिन भाई पहले ही कूद गए। बहुत खतरनाक बंदा था यार वो, मतलब भाई वही सीन है यार, ना पेलूँगा ना पेलने दूँगा किसी को, अपनी पेटी बनवा ली कुत्ती। लेकिन हर बार वो गलती होने नहीं दूँगा यार मैं। इस बार मैंने पूरी जान लगा दी, मैंने बोला चाहे कुछ भी हो भैया, जितना भी रिकॉइल हो, मैं पूरी जान लगाऊँगा, पूरी जान लगा के स्क्रीन को घसीटा नीचे और आखिरकार इस बंदे को पेल दिया। और हमारे भाई के पता नहीं क्या ही नशे, बीच रास्ते में गाड़ी छोड़ दी भाई। मतलब बगल वाले घर में मैं बंदे देख चुका हूँ, बगल वाले घर के बंदे हमारी गाड़ी को देख रहे हैं फायर करने के लिए रेडी तैयार, और हमारे भाई ने बिल्कुल रास्ते में ही गाड़ी छोड़ दी, भाई मैं नहीं चला रहा। तो ठीक है यार, फिलहाल के लिए अभी बच चुके हैं यहाँ पे, और हमारे भाई ने एक नॉक भी कर दिया। तो मैंने बोला भैया डेड पैड बैठो, मेरी किल ऐसी कम हो चुकी है कि यार मुझे इनको पेलना ही होगा चाहे कुछ भी हो। तो करना क्या है यार, गाड़ी लेंगे और घुसेड़ देंगे बिल्कुल।
वो पता नहीं।
तीन घर में।
अब यहाँ पे ना भाई सीन शॉट बहुत ही अजीब है, ठीक है। मेरे घर से भी फुट स्टेप आ रहे हैं, मतलब घिसड़ने की आवाज आ रही है। हमारे लेफ्ट में एक घर है, उससे भी भैया घिसड़ने रेंगने की आवाज आ रही है। और आगे एक बंदे को नॉक करके रखा है, तो उस पर तो मैं नेट नूट कर देता हूँ, लेकिन भाई जहां तक मुझे पता है किसी कोने में घुस चुका है। लेकिन यार ये मैं पक्का कर चुका हूं कि यार उसको कोई रिवाइव देने ना जा पाए, है ना। और यहाँ पे मैं टीपीपी ले रहा हूं, पता नहीं कहां से नेड आता है और एक एचपी कर देता है मुझे, ठीक है। अब मेरे ख्याल से वो नेट बाहर फटा जहां तक मुझे पता है, और क्योंकि मैं खिड़की में बिल्कुल चौड़ में, ठीक है, मैं खिड़की के सामने चौड़ में हवा खा रहा हूं भाई, हवा का तो पता नहीं लेकिन नेट का डैमेज जरूर अंदर आ गया, तो भाई गड़बड़ हो गई थी। एक एचपी बचा था मैं, लेकिन बच गया कैसे तैसे। तो जो बगल वाले घर में होता है उसको हमारे भाई नेट कर देते हैं ना, किल टपाली भाई ने, लेकिन कोई नहीं यार, अभी उस बंदे की बारी जिसके रेंगने की आवाज आ रही है। तो मैं बोलता हूँ यार ये कहाँ हो सकता है, तो बाद में पता चलता है भाई ने डेढ़ I Q game play कर रखा है यहाँ पे कतई। इस बंदे को ढूंढते हुए ना मैं परेशान था। मैं बोल रहा हूं अरे भैया फुट स्टेप आ रहे हैं, मैप में भी दिख रहा है, घिसड़ने की आवाज आ रही है, लेकिन किधर, क्या ये बाहर सांप बना है? तो मैंने बोला क्यों ना ऊपर देख लेते हैं ना, चढ़ने की भी जगह है। ऊपर देखा तो भाई लेट रखे थे और बगल वाले घर में समोक फेंक रहे थे, क्योंकि इनका वहां पे टीममेट नॉक था। क्यों फेंक रहे थे समोक यार मुझे नहीं पता, क्या पता भगने वाला होगा बंदा वहां पे। खैर जो भी सीन हो, इसकी तो पेटी बना दी कूद कूद के, क्योंकि अगर मैं उस पर चढ़ता ना यार दरवाजे में, तो मुझे दरवाजे का तो नहीं पता लेकिन मेरी पेटी बंद जरूर हो जाती। खैर उसके बाद यहाँ पे हम आते हैं, मैं देखता हूँ यहाँ पे एक बग्गी खड़ी है ना, बिल्कुल बदतमीजी से दरवाजे से ठोक रखी है बग्गी। तो हाँ यहाँ पे एक अंदर बंदा बैठा है। हमने बोला यार ऐसी दो बंदे बाकी हैं, घुस घुस के देखते हैं यार, मैं नहीं चाहता कि किले कम हो। तो यहाँ पे मैं आता हूँ, यहाँ पे देखता हूँ कि यार सीन क्या चल रहा है। मैंने सोचा था यार दूर बैठेगा तो कोई मस्ती करके पेलूंगा, लेकिन यार ये तो सामने ही आ जाता है मुंह के बिल्कुल। और ये बंदा ना भाई कतई चालाक है, ठीक है, मतलब भग लेता है। अब ये समझ जाता है कि यार हम ऊपर आने वाले हैं, ये भग के नीचे कूद जाता है। और देखो अगर हड़बड़ी में मैं भी कूदता ना तो मेरे ख्याल से वो रुक के पेटी बना देता। तो मैं इंतजार करता हूं उसके वापस अंदर आने का। मैं सोचता हूं कि भैया जी ऊपर आएंगे है ना रस करने, लेकिन यार बंदे ने नीचे कैंप बिठा दिया। अब तो कोई नहीं यार, मैं बोलता हूँ एक नेट कर लेता हूँ है ना, क्योंकि इस कमरे में हुआ तो भैया इस नेट से तो फटेगा ही फटेगा, इतना सस्ता नहीं हो सकता मेरा नेट। और मैं नीचे जाता हूं और बाद में पता चलता है कि भाई बगल में ही कैंप करके बैठे हैं। और यहाँ पे मैंने नेट पता नहीं कहाँ ही फेंका, या तो मेरी गलती है, है ना, या तो मेरे नेट इतने सस्ते हैं कि बगल में ही बंदा हो लेकिन फिर भी नहीं ठिलेगा। और ऐसा नहीं है कि भाई डैमेज हुआ होगा, मेरे ख्याल से थोड़ा सा डैमेज हुआ होगा क्योंकि यार गोलियां मैंने काफी पेली है केम की, तब जाके ठिला वो। भाई गड़बड़ हो जाती वो तो अच्छा हुआ मैं घूम के देख लिया उसे, भाई पेल दिया, नहीं तो भाई पेटी बनाता वो। सही में तब तक गोली चलाता जब तक पेटी ना बनती मेरी। यही होता है यार, कैंपिंग चलती है तो लोग यही नारा अपनाते, गोली चलाओ तब तक पेटी ना बने जब तक। खैर उसके बाद मैं आगे निकल लेता हूँ। मेरा टीममेट बोलता है कि भैया यहाँ पे एक बंदा बैठा है। मैं बोलता हूँ यार सही में क्या देखता हूँ क्या सीन है।
हाँ लॉल। <laughs> अबे यार।
इस बार मैं ये बिल्कुल भी नहीं बोलूंगा कि हमारे भाई की हंसी बहुत डरावनी है, मैं नहीं बोलूंगा। यहाँ पे सीन क्या होता है, देखो हम गाड़ी घुमा रहे होते हैं, बंदे का पांव दिखता है, ठीक है मैं दोबारा घुमाता हूं ये पक्का करने के लिए कि यार सही में है क्या बंदा। दोबारा पांव दिखता है, मैं बोलता हूं भैया इनने कैंप बिठा रखा है, घुस जाओ अंदर। पर यहाँ अंदर आता हूँ ना भाई मेरा दिल टूट जाता है, ठीक है, क्योंकि ये जो सीन हुए हैं ना ये मेरे साथ बहुत बार हो चुके हैं। कभी गेम छोड़ के चल जाना पड़ता है, कभी नेट धोखा दे देता दे देता है ना, कुछ भी हो जाता है यार, कभी pubg धोखा दे देता है भाई। मतलब होता है ना वो कभी लोडिंग लिखा जाता है, कभी गेम बिल्कुल अटक रखा है एक ही जगह पे, कद्दू कुछ नहीं हो रहा है, तो हाँ गड़बड़ हो जाते। तो मैं बोलता हूँ यार अब क्या किया जाए। मैं अब यहाँ पे दो चीज कर सकता हूँ, या तो मैं इसको यहीं पे पेल दूंगा that pad, इसको पता भी नहीं चलेगा, सही में इसे पता भी नहीं चलेगा कि इसे पेल दिया गया। जब ये गेम खोलेगा तो वो लिखा था ना भाई कि आपको ठिला दिया गया था पिछले मैच में, वो भी जो भी अंग्रेजी में आता है, हाँ वही लिखाएगा। तो मैंने सोचा यार क्यों ना भाई को chicken दिया जाए, क्या पता भाई का दिन बन जाए chicken chicken देख के अपना रिजल्ट वगैरह में, क्या पता भाई खुश टाइप हो जाए।
Why are you doing this, bro? What the fuck?
अब देखो मुझे ज्यादा समझ नहीं आया, लेकिन मैं ये समझ गया कि मेरा टीममेट गालियां दे रहा है मुझे अंग्रेजी में। खैर वो सब छोड़ा यार, ये तो डेली का चलता रहता है। मैंने बोला यार देखो अपन तो डेली करता रहता है chicken, है ना, इतना दिक्कत होता नहीं, मतलब ठीक है वो रस करके खेलते हैं, बार बार ठिल जाते हैं, उसमें कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। लेकिन यार अगर इस बंदे को chicken दिया जाए तो क्या पता इस भाई का दिल खुश हो जाए, कतई मजा टाइप आ जाए भाई, है ना। चौड़ में भैया chicken chicken लिखाएगा भाई की केडी भी बची रहेगी, तो क्या पता भाई को अच्छी फीलिंग टाइप आ जाए। तो मैंने बोला ठीक है यार अपने आप को ठिला लेते हैं, कोई दिक्कत है नहीं, बाईस किल हो चुके हैं, अपनी केडी बच चुकी है। नहीं तो यार मैं तो मिट्टी दिल इंसान, मैं तो इसको पेटी भी बना देता, इसे पता भी नहीं चलता। लेकिन मेरे ठीक ठाक किल हो गए थे, तो मैंने बोला यार भाई को chicken लेने देते। तो बस भाई लोग यार आज की वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो यार वो स्क्वाड वाइब गलत सीन और इस chicken के लिए, भाई के chicken के लिए लाइक जरूर ठोकना। तो कल मिलते हैं भाई लोग यार, और अगर आप यहाँ पर नए हो तो सब्सक्राइब करो और भी ऐसी गलत सीन के लिए, क्योंकि यार मेरे साथ ना आपको पता ही होगा यार, अब तक आपको पता ही होगा कि मेरे साथ हमेशा कुछ ना कुछ गलत होता ही रहता है। तो हाँ यार मजा बहुत आता है, सब्सक्राइब जरूर करना। तो कल मिलते हैं भाई लोग यार। और हाँ अगर आप इंस्टा उंस्टा चलाते हो तो यार भाई भी है इंस्टा पे, है ना, वहां पे मैं अपनी सस्ती pubg की क्लिप पेलता रहता हूँ, तो फॉलो कर सकते हो यार। लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, अगर मुझे याद रहा नहीं तो यार डिस्क्रिप्शन में जरूर होगी लिंक, लिंक या फिर नाम, हाँ कुछ तो है डिस्क्रिप्शन में। तो चलो यार मैं भी जा रहा हूँ, कल मिलते हैं, बाय बाय।